नमस्कार, welcome to nursingSmart। DSSSB की वैकेंसीज आ चुकी हैं। हमने सुबह अर्ली मॉर्निंग ही इसके लिए डिटेल वीडियो किया था। डिटेल में मीन्स जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी हमने लोगों के साथ में, आप लोगों के साथ में डिस्कस कर ली हैं। स्टिल बच्चों की काफ़ी क्वेरीज हैं जो कि बच्चों ने अपने कमेंट्स में हमसे जानना चाहिए हैं, और हमने कमेंट्स को इस तरीके से लिया है कि वो समराइज तरीके से सब बच्चों की जो क्वेरीज हैं कॉमन तरीके से उसमें आ जाएं और आप लोगों के जितने भी डाउट्स हैं DSSSB को लेकर के, DSSSB की वैकेंसी को लेकर के, इसके एग्जाम्स को लेकर के, रिजर्वेशन पॉलिसी को लेकर के, क्वेश्चंस को लेकर के, टाइम को लेकर के, और भी जो भी चीजें हैं, एज क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, उन सबको लेकर के आप लोगों के डाउट्स जो हों क्लियर हो सकें। यहां पर सबसे पहला जो हम जो क्वेश्चन लेना चाह रहे हैं वो बच्चे ने कमेंट किया है कि सर जनरल की एज क्या रहेगी। इसमें हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था आप लोगों के साथ में कि जनरल का एज का क्राइटेरिया नए आरआर के हिसाब से, जो नए आरआर बन गए हैं दिल्ली गवर्नमेंट के, उसके हिसाब से जनरल का एज क्राइटेरिया जो है वो 30 इयर्स है। ये जनरल के कैंडिडेट्स के लिए है, यूआर के कैंडिडेट्स के लिए है। 35 इयर्स जो है वो एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए हैं, एससी और एसटी कैंडिडेट्स के लिए, और 33 इयर्स जो हैं वो किसके लिए हैं, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए हैं। ये चीजें आप नोट कर लीजिएगा। ये एज का क्राइटेरिया है, नया एज का क्राइटेरिया है। पहले, इससे पहले आज तक जितनी भी वैकेंसीज एडवर्टाइज हुई है DSSSB की, उनमें एज का क्राइटेरिया 32 इयर्स हुआ करता था। सेंटर कहां होगा सर एग्जाम का? सेंटर जो है वो केवल और केवल दिल्ली एनसीआर में ही होने वाले हैं। और एनसीआर का मतलब यहां पर गुड़गांव में भी नहीं होंगे, दिल्ली में, नोएडा में और गाजियाबाद में, और गाजियाबाद में, ये तीन ही जगह पर इसके सेंटर्स आएंगे। किसको लेकर के? DSSSB का nursing officer की पोस्ट को लेकर के केवल इतने ही सेंटर्स आपके साथ में रहने वाले हैं। एज हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन में आपको हमने ऑलरेडी बता दिया, या तो आप बीएससी होने चाहिए या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी होने चाहिए, और इसके साथ में किसी भी तरीके के एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप जीएनएम हैं, अगर आपने केवल जीएनएम किया है तो इसके साथ में 1 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए, और वो भी किसमें, 50 बेडेड हॉस्पिटल में। क्लियर हो गई ये चीज। इसके बाद में ऐसे क्वेश्चंस उठने ही नहीं चाहिए कि सर इसमें और कुछ रह गया है क्या।
सर डीएसएसबी तो नहीं मांगा था जीएनएम के साथ एक्सपीरियंस, जीएनएम फ्रेशर को मौका नहीं मिल रहा है क्या अप्लाई करने का? जीएनएम को अप्लाई करने का मौका मिल रहा है, फ्रेशर को अप्लाई करने का मौका नहीं मिलेगा। आपको प्लस वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए ही चाहिए 50 बेडेड हॉस्पिटल में। सर मेरा रनिंग एक्सपीरियंस में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्या? थोड़ा हमें जितना इस क्वेश्चन को समझ में आया है कि जो भी कैंडिडेट हैं वो शायद उनका एक्सपीरियंस जिस भी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में है वो रनिंग में चल रहा है। अब देख लीजिएगा फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट तक, यानी कि 13 मार्च 2024 तक अगर आपका एक्सपीरियंस एक साल का हो जाता है 50 बेडेड हॉस्पिटल में तो आप एलिजिबल हो जाएंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। सर एक्सपेक्टेड कट ऑफ बहुत अच्छा क्वेश्चन है और हम ऑलवेज डिस्कस करते हैं इस, इस क्वेश्चन को। अब की बार नोट कर लीजिएगा, 2024 में, 2024 में DSSSB की नर्सिंग ऑफिसर पोस्ट के लिए आपको मिनिमम 130 मार्क्स तो स्कोर करने पड़ेंगे। आप 135 मार्क्स लेकर के चलना किसके लिए? यूआर कैंडिडेट्स के लिए। यूआर कैंडिडेट्स के लिए 135 मार्क्स, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 120 के करीब, एससी के लिए 110 के करीब और एसटी के लिए 105 के करीब जो हैं पोस्टें बहुत कम है। आप इस हिसाब से मत लेकर के चलना कि नहीं जी, और वो नॉर्सेट वाला सीन नहीं है यहां पर। यहां पर चीजें बहुत अलग हैं, ये हमारी एक्सपेक्टेशंस है। अब तो देखो वो जो चीजें जाएंगी, अब हमारी चीजें क्लिक होती हैं वो एक चीज अलग है, लेकिन जनरल के कैंडिडेट्स कृपया ध्यान दे लें कि आपको 132, 135 मार्क्स आपको स्कोर करने ही करने हैं और ये मार्क्स तब स्कोर होंगे जब आप पार्ट वन में, यानी कि जिसमें मैथ, रीजनिंग, पार्ट वन में जो पांच सब्जेक्ट्स हैं, logical reasoning, Hindi, English and GK, इस पोर्शन में आपको 60 प्लस मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे। अदरवाइज DSSSB की कम से कम प्रिपरेशन की तरफ मत देखना। जो बच्चे ये सोचते हो कि सर अपना बचा खुचा इसमें जो है मेरा पार्ट वन की प्रिपरेशन कम है, मैथ रीजनिंग वीक, वीक है, मैं नर्सिंग में कंप्लीट कर, वो कर सकता हूं, नर्सिंग से नहीं हो पाएगा। रीजन क्योंकि आज 70 मार्क्स का जो पेपर है, 70 क्वेश्चन जो है उसमें ऑलरेडी इजी आते हैं जो सब लोगों के लिए रहते हैं, तो उसमें फिर 5 नंबर भी ज्यादा स्कोर करने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बेहतर है कि वो मेहनत आप यहां पर लगाएं, पार्ट वन वाले पोर्शन पर लगाएं। सर पहले फॉर्म अप्लाई कर चुके, इसके लिए फिर से अप्लाई करना पड़ेगा क्या? यह बहुत सही क्वेश्चन आया है बच्चों का, लेकिन हम आप लोगों को एक चीज बता दें यहां पर कि पहले अप्लाई कर चुके हैं, किसके लिए अप्लाई किया? DSSSB के लिए अप्लाई नहीं किया। DSSSB कोई डिपार्टमेंट नहीं है, DSSSB केवल और केवल एक रिक्रूटमेंट एजेंसी का काम करती है। यह केवल और केवल एक रिक्रूटमेंट एजेंसी है।
ये जो भी इसको बोलेगा कि हमारे लिए एग्जाम करा करके दीजिए तो उनके लिए एग्जाम कराने का काम करती है। ये अलग अलग डिपार्टमेंट्स में, अब दिल्ली में ही कराती है तो दिल्ली में एक तो गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली के लिए कराती है, government of NCT of Delhi के लिए एग्जाम कराती है ये, ठीक है, जिसके लिए आपकी अभी लंबे समय से इन पोस्ट का वेट था, जो कि 1507 पोस्टें आई हैं, एक तो इसके लिए। दूसरा ये एमसीडी के लिए कराती हैं जिसका अभी तक फॉर्म नहीं आए हैं। तीसरा ये एनडीएमसी के लिए एग्जाम कराती है, हम नर्सिंग ऑफिसर की बात कर रहे हैं, अदरवाइज तो बहुत सारी पोस्ट हो जाती है। चौथा ये दिल्ली जल बोर्ड के लिए भी एग्जाम कराती है, दिल्ली जल बोर्ड की भी कुछ डिस्पेंसरीज है जहां पर नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट होती है। चौथा ये पीएचएन के लिए भी एग्जाम कराती है, पब्लिक हेल्थ नर्सिंग ऑफिसर के लिए भी एग्जाम कराती है। ये सारे के सारे अलग अलग तरीके से पोस्ट आती है हमेशा। नर्सिंग ऑफिसर की government of NCT of Delhi में जिसमें फिलहाल पंद्रह सात पोस्ट हैं, एमसीडी जिसकी पोस्ट अभी आई नहीं है, हमारे हिसाब से डेढ़ सौ दो सौ वैकेंसीज आनी चाहिए आने वाले समय में। एनडीएमसी जिसके लिए ऑलरेडी 90 पोस्ट के लिए एडवर्टाइजमेंट आ चुका और फॉर्म भरे जा चुके हैं। दिल्ली जल बोर्ड नहीं आएंगी vacancies. Public health nursing officer बहुत कम 15-20 पोस्ट आती है हार्डली, अभी फिलहाल निकट भविष्य में हमें नजर नहीं आता कि पीएचएनओ के लिए कोई पोस्ट आने वाली है क्या फिलहाल के हिसाब से। तो, तो ये जो क्वेश्चन है आपका कि सर हम ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं, आपने इन पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं किया है, दिमाग में इस बात को अच्छे से रख लीजिएगा, आपने एनडीएमसी के लिए अप्लाई किया है, आपने government of NCT of Delhi के लिए अप्लाई नहीं किया है, नहीं किया है। आप इस DSSSB की तरफ मत देखिए, रिक्रूटमेंट एजेंसी है, समझ रहे हैं आप इस चीज को। तो आपको इन पोस्ट के लिए सेपरेटली वेट अप्लाई करना पड़ेगा। अगर इसी फॉर्म में एमसीडी की भी पोस्ट आई होती और आपको अप्लाई करना होता तो उनके लिए इवन इसी जैसे एग्जाम में इसी एडवर्टाइजमेंट में आपको इनके लिए अलग से अप्लाई करना, करना पड़ता। अगर इसमें पब्लिक हेल्थ नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट आती तो भी उसके लिए अलग से अप्लाई करना पड़ता। इसका मतलब नोट कर लीजिएगा, जो जिन भी कैंडिडेट्स ने एनडीएमसी वाली पोस्ट यानी 90 पोस्ट के लिए अप्लाई किया है उन्हें अगेन अप्लाई करना पड़ेगा। Government of NCT of Delhi वाली पोस्ट के लिए अगेन अप्लाई करना पड़ेगा। कल को एक महीने बाद एमसीडी की पोस्ट आती है उनके लिए अलग से अप्लाई करना पड़ेगा अगर आप उन पोस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो। पब्लिक हेल्थ नर्सिंग ऑफिसर चलो तो डेजिग्नेशन ही अलग हो गया, उसके लिए अलग से अप्लाई करना पड़ेगा। और अब बच्चे बोलेंगे सर एग्जाम कैसे, आप तो बोलते थे एक साथ में। हमारे एक साथ बोलने का मतलब यह है, मान लीजिए हम एक एग्जाम्पल बताते हैं आपको, 26, 27, 28, 29, 30, 31, क्या लिखे हैं भाई हमने, ये अगस्त 2024 की डेट्स लिखी हैं। मान लो इन डेट्स को एग्जाम होता है, इन डेट्स को एग्जाम होता है नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए, तो क्या होगा, पोस्ट कोड के हिसाब से हर दिन तीन तीन शिफ्ट में एग्जाम होगा। अब वो आपके लक के ऊपर डिपेंड करेगा कि इन 90 पोस्ट के लिए भी आप एग्जाम, एग्जाम दे पा रहे हैं नहीं दे पा रहे, 1507 पोस्ट के लिए भी दे पा रहे हैं नहीं दे पा रहे। अगर मान लीजिए आपने 90 पोस्ट के लिए अप्लाई किया था और वो जो उसका पोस्ट कोड है, हमें तो ध्यान नहीं है, वो देखना पड़ेगा। मान लीजिए उसका पोस्ट कोड है जो 12 2023 इस पोस्ट के लिए कोड, तो इसका एग्जाम अगर मान लीजिए आपका 27 अगस्त का आ रहा है, पहली शिफ्ट में आ रहा है, और इन पोस्ट के लिए जो एग्जाम आपका है वो 28 अगस्त को आ रहा है, तो आप ऑब्वियस सी बात है दोनों एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन अगर सेम डे सेम शिफ्ट में आ गया या आगे पीछे शिफ्ट में आ गया तो आप वो एग्जाम नहीं दे पाएंगे। I hope आप लोगों की चीज क्लियर हो गई। इसलिए कभी भी ये मत सोचिएगा, अभी मत सोचिएगा कि हम 90 पोस्ट के डी ट्रिपल एस बी के लिए अप्लाई कर चुके हैं। डी ट्रिपल एस बी कोई अपने लिए रिक्रूटमेंट नहीं करती भैया, हाँ अपने लिए भी वहां पर जो पोस्ट आती हैं वो दूसरे डिपार्टमेंट्स के थ्रू आते हैं। तो ये डी ट्रिपल एस बी में नहीं है। आज की डेट में मैं काम कर रहा हूं डी ट्रिपल एस बी की तरफ, तरफ से रिक्रूट होकर के, लेकिन डी ट्रिपल एस बी ने अपने लिए रिक्रूट नहीं किया, government of institute of Delhi के लिए मुझे रिक्रूट किया था। तो ये चीजें आप नोट कीजिएगा कि अगर आप अप्लाई कर चुके हैं तो आपको अगेन अप्लाई करना पड़ेगा इन पोस्ट के लिए। सर हमने जो अभी डी ट्रिपल एस बी के फॉर्म फिल किए थे उसमें तो बस जीएनएम डिप्लोमा का ऑप्शन आया था और बीएससी नर्सिंग के लिए कुछ था नहीं ऑप्शन। आप उसी वैकेंसी की बात कर रहे हो डी ट्रिपल एस बी का? जी नहीं, हम ये अलग वैकेंसी की बात कर रहे हैं। उसमें अब हमें अभी तक हमें आइडिया नहीं लग पाया है कि वहां पर ऐसा क्यों हुआ था कि भी बीएससी का ऑप्शन क्यों नहीं था। हालांकि जिन भी कैंडिडेट्स ने हमसे संपर्क किया था हमने उनको अप्लाई करने के लिए बोल दिया था कि भाई अगर आप बीएससी हैं तो आप इसमें अप्लाई कीजिए, क्योंकि उनके आरआर का हम भी वेट कर रहे हैं। अभी तक हमें उनकी फ्रेश कॉपी नहीं मिल पाई है। 2018 में इन्होंने अपने आरआर जो है वो रिवाइज कराए हैं और उनके, उनके उन जो, जो प्रपोजल था उसके अंदर तो clear cut BSc, post basic BSc सब कुछ लिखा हुआ है। यहां पर ऐसा क्यों हुआ था पता नहीं है और जल्दी पता लग जाएगा, लेकिन अगर आपने अप्लाई कर दिया तो बहुत अच्छी बात है। कैंसिल अगर वो एलिजिबल ही नहीं है तो कैंसिल हो जाएगा फॉर्म, जबकि हमें ऐसा लगता है लगता नहीं। और जो हम अभी बात कर रहे हैं वो उन वैकेंसीज के लिए नहीं कर रहे, ये 1507 पोस्टें जो हैं अलग हैं। डी ट्रिपल एस बी को लेकर के बच्चों के मन में बहुत सारे कंफ्यूजन है, इसीलिए हमने यहां पर ये वीडियो करना उचित समझा। यहां पर बच्चे हमारी इंफॉर्मेशन के लिए बोल रहे हैं, thank you. ये पहले 90 पोस्ट पर आई थी जो वैकें-, जो ही वैकेंसी, जी नहीं भैया, उनसे अलग वैकेंसीज हैं। वो वैकेंसीज अपनी जगह पर हैं, ये वैकेंसीज अलग जगह अपनी जगह पर हैं। सर जीएनएम वाले डाल सकते हैं क्या, कोई एक्सपीरियंस की नीड नहीं होगी? जी नहीं, एक्सपीरियंस की नीड है। अगर आप जीएनएम हैं और एक साल का एक्सपीरियंस है 50 बेडेड हॉस्पिटल में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। Sir MCD department nursing officer की वैकेंसी नहीं निकली क्या इसमें? जी नहीं निकली है, उसकी भी आएंगी, हम आप लोगों के साथ में डिस्कस करेंगे। डेढ़ सौ दो सौ वैकेंसी जो है वो एक्सपेक्टेड है, उनके भी 8 से 10 बड़े हॉस्पिटल्स आते हैं, 7-8 हॉस्पिटल तो उनके भी बड़े इंस्टीट्यूट है, लंबे समय से उनकी भी रिक्रूटमेंट नहीं हुई है। लास्ट टाइम जो 2018-19 वालों के साथ में हुई थी उसमें बहुत कम पोस्टें आई थी। सर अगर पोस्ट बेसिक बीएससी का रिजल्ट आ गया हो तो अप्लाई कर सकते हैं क्या, रजिस्ट्रेशन नहीं आया हो तो? देखिए हम आपको एक चीज क्लियर कर दें, लास्ट के समय में जो 2018 की रिक्रूटमेंट ड्राइव थी जिसका 2019 में एग्जाम हुआ था और 2020 तक उनको रिक्रूटमेंट दी थी, मतलब रिक्रूटमेंट तो लेट तक चलती रहती है, वो तो वेटिंग वगैरह से जो भी है, रिजल्ट भी इसका काफी लेट आया था। तो हम यहां पर बता दें कि लास्ट टाइम क्या हुआ था, जिन कैंडिडेट्स का लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन तक, मान लीजिए उस समय लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन थी 21 अगस्त 2018, हमें जितना दिमाग में आ रहा है लगभग इसी के करीब, इस दिन तक अगर आपका बेसिक बीएससी है, पोस्ट बेसिक है, जैसे जीएनएम है, उस तक अगर आपका रिजल्ट आ गया है तो आपको एलिजिबल मान लिया गया था। लेकिन अब यहां पर तो जीएनएम के लिए तो बड़ी दिक्कत है क्योंकि उनको तो एक्सपीरियंस भी चाहिए। अब की बार इन्होंने अपने रिक्रूटमेंट उसमें भी जो रूल्स हैं उसके अंदर भी एक नोट डाल रखा है कि भाई वो डिपार्टमेंट की डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं, तो हम इन्हें कहेंगे। सबसे बड़ी बात है डी ट्रिपल एस बी की जो फी है वो मात्र सौ रुपए आती है, मात्र सौ रुपए फी होगी। आपको हम एडवाइस करेंगे कि 100% आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और करना चाहिए, क्योंकि आपका तो रजिस्ट्रेशन भी जो है तब तक अभी तो टाइम लगेगा, दो महीने का तो टाइम है अभी तक, अभी पूरे पूरे अभी तो तेरह जनवरी है आज की डेट में, तेरह मार्च अभी दो महीने हैं। और अगर आपने अप्लाई कर चुके होंगे किसके लिए, रजिस्ट्रेशन के लिए, तो आप 100% एलिजिबल हो जाएंगे, जैसे रजिस्ट्रेशन आपका हो या नहीं हो। बीएससी वालों को एक्सपीरियंस चाहिए क्या नहीं चाहिए? सर पार्ट वन के लिए कोई स्पेशल कोर्स है? यस है, हमारा पार्ट वन के लिए कोर्स है जिसकी अराउंड देखा नहीं अभी हमने, भाई सत्रह सौ रुपए के करीब हमारी जो फी है, और जाकर देख सकते हैं। हम कभी भी मतलब कोचिंग की जहां तक बात आती है, हम अपनी टीचिंग की बात इतनी करते हैं कि यस हमारी टीचिंग अगर आपको अच्छी लगती है आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। आप लोगों को सबसे अच्छे से पता है कि हम अननेसेसरीली बच्चों को कॉल करके टेस्ट करके हमारा कोर्स बाय कीजिए, हमारे साथ में जुड़ जाइए, वो ऐसे पढ़ाते हैं ऐसे पढ़ाते हैं, आपके विवेक पर डिपेंड करता है। हम हमेशा सेल्फ स्टडी के लिए बच्चों को गाइड करते हैं। यहां पर डी ट्रिपल एस बी की बात आती है तो पार्ट वन में एक्चुअली जो मैथ और रीजनिंग जो है वहां पर आपको अपनी स्पीड जो है वो बनानी पड़ेगी क्वेश्चंस के लिए, तो आप जरूर हमें ज्वाइन कर सकते हैं पार्ट वन के लिए। हम कंप्लीट कोर्स भी पढ़ाते हैं, तीन हजार पांच सौ रुपए के करीब का हमारा कोर्स है पूरा, जो मीन्स जिसमें नर्सिंग भी इंक्लूडेड है और पार्ट वन भी इंक्लूडेड है। आप पार्ट वन प्रॉपर पढ़ना चाहते हैं तो आप ये कोर्स जो हमारा बाय कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। सर मुझे कोर्स लेना है, जी जरूर ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए और उसमें आपको सेक्शन मिलेगा D triple S B part one के नाम से, और आप उसको बाय कर सकते हैं। सर डीएनसी कैसे अप्लाई करें आउट ऑफ दिल्ली वाले? हाँ, ये बहुत बड़ा पॉइंट है यहां पर। आउट ऑफ दिल्ली वाले जो हैं वो डीएनसी के लिए अप्लाई, इस चीज को नोट कर लीजिएगा, किसी को भी भागादौड़ी में डीएनसी के लिए, दिल्ली नर्सिंग काउंसिल के लिए अप्लाई नहीं करना है, अननेसेसरीली अप्लाई नहीं करना है। अभी आपका जिस भी स्टेट का रजिस्ट्रेशन है, जिस भी काउंसिल के साथ में आपका रजिस्ट्रेशन है, उसके साथ में आप अप्लाई कीजिए, उसके साथ में आप फॉर्म भरिए। आपको एट द टाइम ऑफ, आपको एट द टाइम ऑफ किस समय में, रिक्रूटमेंट के समय में, जब आपके अगर आपका सिलेक्शन हो गया है तब आपको डीएनसी में रजिस्ट्रेशन के लिए बोला जाएगा। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर उस समय जल्दबाजी में कोई दिक्कत नहीं है, आप अप्लाई कर चुके होंगे, आपका ये हमारी बात को नोट कर लीजिएगा, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोकेगा, आपकी रिक्रूटमेंट को कोई नहीं रोकेगा। अननेसेसरी आप अपना रजिस्ट्रेशन चेंज कराने के लिए भागादौड़ी मत कीजिएगा।
हमेशा ओबीसी के साथ ही ऐसा क्यों होता है? यहाँ पर ये जो भी कैंडिडेट है वो कहना चाह रहे हैं कि भी ओबीसी अदर स्टेट को यहाँ पर एलिजिबल नहीं माना गया है। यस, नहीं माना गया है। आपको बार बार हम बता दें एक चीज के लिए कि एससी और एसटी के कैंडिडेट जो भी हैं ऑल इंडिया, वो रिजर्वेशन के लिए कंसीडर किए जाएँगे। ओबीसी के कैंडिडेट जो हैं वो केवल दिल्ली का, जहाँ जिनका ओबीसी का सर्टिफिकेट है उन्हीं को कंसीडर किया जाएगा। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जिनका केवल दिल्ली का सर्टिफिकेट है उन्हें ही कंसीडर किया जाएगा। ये नोट कर लीजिएगा, कोई नहीं बताएगा आपको ऐसी चीजें। ये अननेसेसरी आपको इधर उधर से अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज फॉर्म कैंसिल हो, कल को जाकर के कैंडिडेचर पे कोई सवाल उठे, हालाँकि ऐसी नहीं दिक्कत आती नहीं है, वो जनरल में कंसीडर कर लेते हैं, लेकिन हम पहले बताए थे आपको SC ST all India candidates eligible हैं। ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट जिनका दिल्ली से और दिल्ली के लिए सर्टिफिकेट इश्यू हुआ है उन्हें ही कंसीडर किया जाएगा रिजर्वेशन के लिए। आपसे कांटेक्ट कैसे सर, पार्ट वन के लिए कोई स्पेशल कोर्स बताओ ना सर। हमसे कांटेक्ट करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमारे कॉन्टैक्ट नंबर हैं, यहां पर भी हम नंबर लिख देते हैं nine two zero five six seven four two five two. यहां पर हमें कॉल टेक्स्ट कर सकते हैं हमें, और हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से भी आप हमें से संपर्क कर सकते हैं। बहुत टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, बहुत सारे संपर्क, संपर्क के चैनल हैं हमसे जुड़ने के लिए, कैसे भी संपर्क कर सकते हैं। सर डिफरेंट वैकेंसीज हैं डी ट्रिपल एस में नर्सिंग, नर्सिंग की, क्या एग्जाम कंबाइंड होगा या डिफरेंट डिफरेंट होगा? एग्जाम यहां पर कंबाइंड का मतलब एक ही है कि ठीक उन्हीं डेट्स में होगा, अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग एग्जाम होगा, पोस्ट को क्लब नहीं किया जाएगा। 90 प्लस 1507 पोस्टों को क्लब नहीं किया जाएगा, मेरिट इनकी अलग-अलग ही बनेगी, मेरिट उन्हीं की बनेगी जिन्होंने दोनों एग्जाम्स दिए हैं, दोनों के लिए एग्जाम में अपीयर होना पड़ेगा। ये अब आपकी पूरी पूरी किस्मत पे डिपेंड करेगा कि 26 अगस्त को आपका एग्जाम जो है वो पहली शिफ्ट में इन 90 पोस्ट के लिए था, सेकंड शिफ्ट में अगर इन 1507 पोस्टों के लिए आ गया तो इनके लिए मत जाना, 1507 के लिए जाना, थर्ड शिफ्ट में आता है तो दोनों एग्जाम आप दे पाओगे। समझ रहे हो कहने का मतलब? फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन शिफ्ट में, सेकंड शिफ्ट में आप पहुंच ही नहीं पाओगे, सेम सेंटर हाथ तो यस आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं हो, तो आपको पहले से पता रहेगा, कोई इश्यू वाली बात नहीं है। Sir post basic BSc nursing Haryana registration से अप्लाई कर सकते हैं क्या? जी कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? हरियाणा से, पंजाब से, राजस्थान से, यूपी से, बिहार से, एमपी से, कर्नाटका से, केरला से, मध्य प्रदेश से, कहीं से भी कर सकते हैं। कितने मार्क्स का होगा पेपर? यस अच्छा क्वेश्चन है। टोटल 200 नंबर का क्वेश्चन होगा भाई, टोटल 200 नंबर का क्वेश्चन होगा। दो पार्ट्स होंगे, part one part two. Part one जो है वो जनरल पार्ट होगा जिसमें math, reasoning, Hindi, English, GK आएगा। पार्ट टू जो है वो नर्सिंग के क्वेश्चंस होंगे। इस पार्ट वन में 100 क्वेश्चंस होंगे, पार्ट टू में भी 100 क्वेश्चन होंगे। ये 100 क्वेश्चन जो है मैथ के 20 क्वेश्चन, रीजनिंग के 20 क्वेश्चन, हिंदी के 20 क्वेश्चन, इंग्लिश के 20 क्वेश्चन और जीके के 20 क्वेश्चन, ऐसे इनकी जो है वो ब्रेकअप हो रहेगा। नर्सिंग के क्वेश्चन 100 क्वेश्चन होंगे, जो कि जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनमें से कहीं से भी क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं। ये चीजें भी आप नोट कर लीजिएगा। पंजाब स्टेट काउंसिल या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल वाले अप्लाई कर सकते हैं क्या? कोई क्वेश्चन का मतलब ही नहीं है भाई इस चीज का। किसी भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल का आपका रजिस्ट्रेशन हो, ऑल कैन अप्लाई।
आपका चाहे जिस भी स्टेट की नर्सिंग का, नर्सिंग काउंसिल का वो है रजिस्ट्रेशन है, वहां से अप्लाई करें आप। डीएनसी के लिए भागदौड़ नहीं करनी अननेसेसरी। अदर स्टेट वाले बच्चे यूआर में काउंट होंगे क्या सर? हमने अभी बता दिया कि एससी एसटी कैंडिडेट अपनी कैटेगरी के अंदर ही कंसीडर होंगे, ओबीसी के कैंडिडेट जनरल में कंसीडर होंगे, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट अदर स्टेट वाले जनरल में कंसीडर होंगे। केवल एससी एसटी कैंडिडेट ही अपनी कैटेगरी में कंसीडर होंगे। इसके अलावा जितने सारे कैंडिडेट्स अदर स्टेट से हैं वो सारे के सारे जनरल में ही माने जाएंगे। सर जो 90 वैकेंसी आई थी उस पर कुछ बताइए सर, वो कौन सी थी? मैंने फिल किया था फॉर्म, अच्छी बात है आपने फॉर्म फिल किया था, वो एनडीएमसी की वैकेंसी थी। रिक्रूटमेंट उसका DSSSB करेगी, एग्जाम उसका DSSSB लेगी। आपको इसके लिए अगर अप्लाई करना है तो सेपरेटली आपको अप्लाई करना पड़ेगा, अगेन आपको अप्लाई करना पड़ेगा, तभी आप एलिजिबल माने जाओगे, तभी इसका आपका पेपर लगेगा, तभी आप 1507 की पोस्ट के लिए आपकी मेरिट बनेगी, अदरवाइज नहीं बनेगी। सर ईडब्ल्यूएस अदर स्टेट वालों को भी सेम बेनिफिट मिलेंगे जिसका कि दिल्ली वालों को मिलता है, क्योंकि मैंने पिछला फॉर्म भी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से ही भरा है, एक्सेप्ट OBC, SC, ST, PWD etcetera, वो पूरा रह गया। अच्छा जी, ये शायद ये कहना चाह रहे हैं कि अदर स्टेट से ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो उनको बेनिफिट मिलेगा? जी नहीं मिलेगा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का आपका सर्टिफिकेट दिल्ली का ही होना चाहिए, तभी आपको कंसीडर किया जाएगा, अदरवाइज नहीं। सर DSSSB की वैकेंसी वन मंथ पहले भी आई थी, यस I थी, वो DSSSB की वैकेंसी नहीं होती है, ये अलग अलग डिपार्टमेंट्स की थी, वो एनडीएमसी की थी, ये government of NCT of Delhi की है। कल को एमसीडी के लिए भी आ सकती है, कल को दिल्ली जल बोर्ड के लिए भी आ सकती है। अदर स्टेट ईडब्ल्यूएस अप्लाई होता है क्या है सर? आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको जनरल में कंसीडर किया जाएगा, ईडब्ल्यूएस नहीं माना जाएगा। Very big clear information. Sir हमें अभी चार साल फोर ईयर में है तो क्या हमें इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्या? आप फोर्थ ईयर में हैं, आप देख लीजिए कि तेरह मार्च तक क्या आपके एग्जाम होकर के उसका रिजल्ट आ जाएगा क्या? हमें तो आपके कमेंट के हिसाब से लगता नहीं है कि तब तक रिजल्ट आ जाएगा आपका एग्जाम होकर के, आप अप्लाई नहीं कर सकते। Thanks sir ji, thank you, nicely explain. Sir GNM वाले भर सकते हैं? यस भर सकते हैं, लेकिन आपके पास में एक साल का फिफ्टी बेडेड का फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सर जो एएनएम क्या है अभी भर सकता है क्या? नर्सिंग ऑफिसर के पोस्ट के लिए एएनएम के कैंडिडेट्स जो हो नहीं भर सकते। ट्रांसफर पॉलिसी क्या ऑल इंडिया होगा या बस दिल्ली? जी नहीं, इसमें ट्रांसफर पॉलिसी होती है, लेकिन केवल और केवल दिल्ली के जो चालीस तियालीस हॉस्पिटल है उन्हीं में ही आपका ट्रांसफर होगा, ऑल ओवर इंडिया ट्रांसफर नहीं होगा, क्योंकि government of NCT of Delhi की वैकेंसीज हैं। DSSSB में रजिस्ट्रेशन अभी करा लें, क्योंकि सर रजिस्ट्रेशन होने में पांच छह महीने लगते हैं। मैंने 90 पोस्ट वालों में फॉर्म अप्लाई किया है। जी नहीं, आपको ये शायद डीएनसी की बात कर रहे हैं, दिल्ली नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन की बात कर रहे हैं। जी नहीं, कितना पाँच छह महीने का टाइम मिले या दस महीने का टाइम लगे, कोई दिक्कत नहीं है। उस समय आपको हम बोलते हैं पीली पर्ची, वो अभी पता नहीं, अभी तो ऑनलाइन अप्लाई होता है, तो वो एक बार एक्नॉलेजमेंट आपको मिल गई तो आपको मान लिया जाएगा कि आपने डीएनसी के लिए अप्लाई कर दिया जब सिलेक्शन की स्थिति में आपको। अननेसेसरी भागदौड़ मत कीजिए। ये कैंडिडेट लिख रहे हैं इकतीस फरवरी, जो एक रफ एडवर्टाइजमेंट है जिसमें हमने वीडियो किया था। कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। तेरह फरवरी, इकतीस फरवरी, वो जब सिस्टम पे तैयार हो रही थी चीजें तो प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाती हैं और इसकी ऑथेंटिसिटी पे सवाल उठाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आज के टाइम्स ऑफ इंडिया में, टाइम्स ऑफ इंडिया में तेरह जनवरी का जो अखबार है उसमें सुबह ही इसकी पेज नंबर 21 पर एक वैकेंसी जो है एडवर्टाइज कर दी गई है। तो अननेसेसरी आपको इस पे क्वेश्चन करने की जरूरत ही नहीं है। सर डी ट्रिपल एस वैकेंसीज में अदर स्टेट ईडब्ल्यूएस नहीं माना जाएगा, जनरल में माने जाएंगे। सर पार्ट वन के लिए कोर्स और अदर स्टेट के लिए डब्ल्यू किस कैटेगरी में काउंट है, ईडब्ल्यूएस वाले जनरल में काउंट होंगे। पार्ट वन के लिए आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। ये आईओएस के लिए भी एलिजिबल है, एंड्रॉइड के लिए भी एलिजिबल है और वहां से हमारा पार्ट वन के लिए आप कोर्स बाय कर सकते हैं। जो एनडीएमसी के 90 पोस्ट हैं उनका एग्जाम कब होगा? सर क्या इन सबका एंट्रेंस, सबका एग्जाम एक ही होगा? एक समय में एग्जाम होगा, बेटर से एक समय में ही एग्जाम होगा। जिस समय आ, उन पोस्ट के लिए एग्जाम हो रहा होगा 1507 पोस्टों के लिए, उसी समय 90 पोस्ट के लिए जो है वो एग्जाम हो रहा होगा। सर मेरी फ्रेंड ने फार्मेसी की डिग्री कर रखा है, पार्ट वन का पेपर इस इसी तरह का होता है क्या? वहां आपका कोर्स बाय करना चाहते हैं। अच्छा प्लीज सजेस्ट। फार्मेसी हो, देखिए चाहे फार्मेसी की कोर्स, फार्मासिस्ट की कोर्स, कोर्स के, की पोस्ट के लिए कोई अप्लाई कर रहा हो, टीचर के लिए अप्लाई कर रहा हो, उसका जो पार्ट वन का जो पेपर है उसका स्टैंडर्ड सबके लिए सेम ही आता है। चाहे आप एलडीसी के लिए अप्लाई करें, असिस्टेंट उसके लिए अप्लाई करें, चाहे सेक्शन ऑफिसर के लिए अप्लाई करें, सबका एलडीसी दास ग्रेड वन टू थ्री जो जितनी पोस्ट आते हैं, दास ग्रेड वन का तो खैर एग्जाम डायरेक्टली होता नहीं है, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करें पार्ट वन का सिलेबी और पार्ट वन का जो स्टैंडर्ड है वो उसी लेवल का होता है, कोई भी पढ़ सकते हैं हमारे साथ में। सर मेरा ईडब्ल्यूएस तो सेंटर के लिए बना है, नॉर्सेट में चल जाता है, इसमें नहीं चलेगा क्या? इसमें नहीं चलेगा। नॉर्सेट के थ्रू जो एग्जाम होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की इंस्टीट्यूट की जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनके लिए होता है। एम जितने भी हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा गवर्नड है। ये इंस्टीट्यूट्स जिनके लिए एग्जाम हो रहा है डी ट्रिपल एस बी के थ्रू में, वो government of institute of Delhi के अंडर में आते हैं। इसलिए आपका जो सेंटर का बना हुआ, ये कंफ्यूजन दूर निकाल दें आप जैसे, ठीक है ना। आपका आप किसी अदर स्टेट के हैं, सेंटर का बना हुआ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये दिल्ली गवर्नमेंट की वैकेंसीज है, वहां पर अगर आपका ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट दिल्ली गवर्नमेंट से बना हुआ है, दिल्ली के लिए बना हुआ है, तो ही एलिजिबल हो पाएगा। ये क्वेरीज थी बच्चों की। आई होप आप लोगों को सारी चीजें जो है क्लियर रही होंगी।
स्टिल हम कुछ चीजें अपनी तरफ से आप लोगों को यहां पर डिस्कस करना चाहेंगे कि जो एग्जाम होगा वो 200 क्वेश्चंस का और 200 ही नंबर का जो क्वेश्चन हो, पेपर होगा। Part one, part two, part one में भी 100 क्वेश्चंस आएंगे, पार्ट टू में भी 100 क्वेश्चंस होंगे। पार्ट टू के सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं वो नर्सिंग से ही आएंगे, लेकिन जो पार्ट वन के जो क्वेश्चंस हैं वो math, reasoning, Hindi, English and GK से होंगे और यही नॉर्सेट, यही DSSSB की मेरिट को डिफाइन करेंगे। अब एक चीज हम आप लोगों के साथ में और यहां पर क्लियर कर दें, वो क्या कि पढ़े तो कैसे पढ़ें। बीच में नॉर्सेट है, हम कह दें आपको नॉर्सेट के भी पार्ट प्रीलिम्स में 20 क्वेश्चन जो हैं वो नॉन नर्सिंग के आते हैं, यानी कि पार्ट वन वाले क्वेश्चन आते हैं। तो बच्चे अगर ये सोचें कि सर सात अप्रैल को एक बार एग्जाम हो जाए और फिर मई में उसका जो अप्रैल के लास्ट में जो उसका मेंस हो जाएगा, उसके बाद में पार्ट वन इस, ऐसा है, इसके लिए आपको ज्यादा भागदौड़ करने की जरूरत नहीं है। डेली एक से डेढ़ घंटा निकालने की अभी से आदत बना लीजिए, क्योंकि इसकी जितनी अच्छी प्रैक्टिस आप करेंगे लंबे टाइम के लिए, तभी ये जो है जाकर चीजें आप लोगों की क्लियर होंगी। DSSSB हो, चाहे नॉर्सेट हो, BHU हो, GMCH हो, PGI हो, RRB हो, ESIC हो, कोई बड़े एग्जाम्स नहीं है इस तरीके से। ये केवल और केवल स्ट्रेटजी से की जाने वाली, क्लियर की जाने वाली चीजें हैं। आप ज्यादा पे हाथ मारने की कोशिश करोगे, कम भी नहीं मिल पाएगा। मैं बार बार कहता हूं हमेशा आप लोगों को चीजें, सब बच्चे हर जगह पर एक्सपीरियंस कर चुके हैं। रिसेंट में KGMU का रिजल्ट आया, हमने ऑलरेडी बता दिया था कि यार 68 के करीब अपने आप दिमाग में रखिएगा मार्क्स को, मेरिट भी लगभग वही गई, तीन क्वेश्चन तीन नंबर सभी को दे दिए तो मेरिट वही गई लगभग, ये समझ लीजिए आप। लेकिन फिर भी बच्चे जो हैं वो 85 टू 90 क्वेश्चंस करके आए, जबकि आपको 75 76 से आगे नहीं बढ़ना चाहिए था। ऐसे तुक्के मारने की कोशिश करोगे तो ये चीजें नहीं हो पाएंगी कभी भी। और DSSSB तो एक परसेंट भी नहीं होने देगा। क्यों? नर्सिंग का पेपर इजी आता है और आप तुक्के वहां पर मारोगे जहां पर अगर आपको कुछ भी आइडिया ही नहीं है। मैथ रीजनिंग में किस चीज के, चीज के तुक्के मारोगे भाई, हिंदी इंग्लिश में किस चीज के तुक्के मारोगे, जीके में किस चीज का तुक्का मारोगे? आता है तो आता है, अदरवाइज नहीं आता। साफ सी बात है, वहां पर तो निगेटिव जाने का सवाल ही नहीं होना चाहिए। इसका मतलब DSSSB ने में जिस बच्चे ने निगेटिव पे कंट्रोल की जरूरत ही नहीं है, जिस बच्चे ने अगर ऑनेस्टली क्वेश्चंस किए उसका क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता। हम मीन्स पीरियोडिकली जो है हर दो तीन दिन के अंदर आपको हमारी ऐप पर फ्री टेस्ट देखने को मिलेंगे 20-20 क्वेश्चंस के सेट में, जो प्रीवियसली एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। दो क्वेश्चन रीजनिंग के, दो क्वेश्चन मैथ के, दो क्वेश्चन हिंदी के, दो क्वेश्चन इंग्लिश के, दो क्वेश्चन जीके के और दस क्वेश्चन नर्सिंग के। ये इस तरीके से 20-20 क्वेश्चन के सेट से आपको देखने को मिलेंगे। आपको आइडिया हो जाना चाहिए कि क्वेश्चन जो हो एग्जाम्स में किस तरीके के आते हैं। या हमारा एक ही मोटिव है, आप लोगों को अवेयर करना, आप लोगों को ऐसी जगहों से बचाना, ऐसी ट्यूशन मीन्स कोचिंग इंस्टीट्यूट से बचाना जो कि ये कहें नहीं साहब हमारे साथ जुड़ जाओ जी, हम वो क्या आपको पार्ट वन की तैयारी नहीं कराएंगे, नर्सिंग पढ़ाकर एक तरफ कर देंगे, क्या दिक्कत है उनकी? तो क्लासेज में उनकी जो लाइव जो क्लासेज चलती हैं उनके क्लासरूम की, उन्हीं की उन्होंने रिकॉर्डिंग जो उठा उठा के वहां पर डाल रखी है और वो अंबार बना रखा है वहां पर बारह बारह सौ घंटे के जो सेशन है उनका। आप हमारी क्लासेज देखिए, हमारी छोटी छोटी क्लासेज है, पचास मिनट की एक एक घंटे की क्लासेज है, कंसाइज क्लासेज है हमारी, प्रिसाइज टॉपिक्स पे बात की हुई हमने, प्रिसाइजली बात करते हैं हम, और उन्हीं पॉइंट्स पे जहां पर आप लोगों को मतलब होना चाहिए। और एक समय के बाद में आप ये फील करेंगे, कोई भी बच्चा आज की डेट में एक चीज हम ऑनेस्टली बोल देते हैं, कोई बच्चा हमारी ऐप डाउनलोड करेगा बोलेगा कि सर आपका नर्सिंग और इनका सिलेबस कंप्लीट नहीं है, हमारी तो क्लासेज रेगुलरली चल रही है, उन्होंने तो आपको कोर्स बाय करके एक बार एक बार आपको चिपका दिया एक तरीके से, वो कभी भी अपडेट नहीं होती। हमारी तो एक एक दो दो क्लासेज कंटिन्यूअसली अपडेट होती चली जाएंगी और हमारी क्लासेज इस बात का बेस्ट एग्जाम्पल प्रूव होंगी कि बूंद बूंद से घड़ा बढ़ता है। आपका जब एग्जाम होगा अगस्त तक, जुलाई तक, इवन जून लास्ट में भी अगर एग्जाम हो जाए, तब हमारी क्लासेज का भंडार देखिएगा आपका। और भंडार का मतलब ऐसा नहीं कि वो बल्क में डाल दी कुछ भी, ठीक है ना, पॉइंट टू पॉइंट चीजें जिसमें अननेसेसरी एक परसेंट भी चिटचेट नहीं रखी गई हो। हम अब अननेसेसरी आप लोगों के साथ में टाइम नहीं लेना चाहेंगे। लास्ट में एक चीज बता दें, पार्ट वन के लिए डी ट्रिपल पार्ट वन के लिए हमारा लगभग सत्रह सौ रुपये का कोर्स है। पार्ट वन और पार्ट टू दोनों का मिलाकर के हमारा लगभग पैंतीस रुपये का कोर्स है। आप जो है वो ऐप हमारा डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, और पढ़ सकते हैं अगर हमारी टीचिंग आप लोगों को अच्छी लगती है। हम तो सेल्फ स्टडी के लिए भी बच्चों को मोटिवेट करते हैं, लेकिन दिक्कत यहाँ पर आ जाती है कि यहाँ पर थोड़ा सा सेल्फ स्टडी जो है मतलब हम ये नहीं कह सकते कि कहते हैं कि भी कर ही नहीं सकते आप। अगर जो बच्चा ठीक है, टैलेंटेड इनफ है, कर सकते हैं आप। यहाँ से आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्वेश्चंस को ऐसे देखना पड़ेगा कि कितना जल्दी हम कर सकते हैं क्वेश्चंस को, वो मेथडोलॉजी आपको डिराइव करनी पड़ेगी। तो वो अगर आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो बड़ी ईजी हो जाएगी। खुद से पढ़ना चाहते हैं, खुद पढ़ सकते हैं तो ज़रूर पढ़िएगा। आपको आने वाली एग्जाम्स के लिए बेस्ट विशेष के साथ में वो तो कंटिन्यू सेशन हम इस बारे में बातें करते रहेंगे। ये आप लोगों के कुछ कॉमन क्वेश्चन थे, इसलिए हमने यहाँ पर रखने जरूरी हो गए थे, डिस्कस करना जरूरी हो गया था कि अननेसेसरी एक एक बच्चे को हमें कमेंट का जवाब ना देना पड़े और सभी बच्चों तक एक ब्रॉड जो है कैंडिडेट जो है पब्लिक जो है उन तक हमारा जो मैसेज हो पहुंचे, हर बच्चे को दूसरे के कमेंट में जाकर के ना पढ़ना पड़े, मैक्सिमम बच्चों को अपने क्वेश्चंस का आंसर जो यहाँ पर मिले। सेशन में इतना ही, मिलेंगे वेरी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.